Hello and welcome to Global Academy आज 27th मुई देखते हैं आज के तमाम करंटेफिर्स और इनसे रिलेटे जितने इंपार्ड़ट फेक्स होगे वह हम डिसकस करेंगे अगर आपको इस वीडियो की PDF चाहे होगी तो नीचे डिस्क्रिप्शन नो मैंने लिक दे दिया है वहाँ से आप इसके PDF डॉनलोड कर सकते हैं लेट्स बिगिन विद फरस्ट क्वेश्चन विच अमंग दा फॉलिंग स्टेट्स हैज अलोड इंटर स्टेट मोमेंट आफ प्यूपल करनाटका एस अलोड इंटर स्टेट ट्रेवल अमिर फूर्थ फेज़ अफ निशन वाइट लागड़न तो अब इनको स्टेट के अंदर एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए इनको ट्रेवल पास की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी और अगर इनको करनाटका से बाहर किसी और स्टेट में जाना होगा तब भी इनको अब किसी पास की ज़रूरत नहीं पड़ेगी लेकिन अगर जो रेसीविंग स्टेट है उनकी कंजेंट हो तो ये करनाटका ने इंटर स्टेट मोमेट शुरू की है करनाटका से related कुछ और important information देख लेते हैं यह है इंडिया का map यहाँ है यह करनाटका रेड कलर का फार्मिशन 1st November 1956 एजमेसूर स्टेट यहाँ के बैंगलोरू गौर्नार यहाँ के वजो भाईवाला चेफनसर यहाँ के BS यडियरपा जो की BGB से है यहाँ की स्टेट सिंबल देखते हैं क्या क्या है mammal, Indian elephant bird यहाँ का Indian roller flower, lotus flower और tree है यहाँ का red cenderwood tree तो स्टेट्स मैं कोशिश करता हूँ करनाटके फिर के साथ-साथ इनसे related important facts भी उताता हूँ जिसमें जर्नल नालज़ का एक बहुत ही important portion आपका cover हो जाता है तो जो भी नावीवर से उनसे request है कि यह इस टाइब की एक बहुत ही अच्छी videos मैं upload करता हूँ तो आप हमारी चैनल को subscribe करें और daily based videos को देखा करें ताकि आपको इसका benefit हो करांटे फिर के साथ आपको जी के भी बहुत ज़्यादा strong हो जाएगा so next question when is international tea day observed it is observed on 21st मई अंतराष्ट चाय दिवस कब बनाया जाता है तो यह बनाया जाता 21st मई को तो यह जो international tea day है यह पूरे world के अंदर मनाया जाता है 21st मई को और इसका aim यह है कि लोगों के अंदर जो tea है इसके deep culture और economic significance जो इसका है पूरे world के अंदर इसके long history रही है तो उसके बारे में लोगों को aware करने के लिए यह दिन बनाया जाता है इस वकत इंडिया के अंदर five famous tea है कौनकों से एक ताय मसाला चाय बटर टी, आसाम टी, डारजिलिंग टी और निलगरी टी यह इंडिया की most famous tea है इनको अपने याद रखना है Next question The United States issued a statement condemning which nation's exclusion from world health assembly साहियक तराज अमरीका ने एक बयान जारी किया है जिसमें कहा गया है कि विश्वस्वास्त सभा से किस राष्ट को भहिश्कार किया गया है तो इसमें इन्होंने condemn किया है United States ने यानि एक country है जिसको world health assembly में नहीं बलाए गया है विश्वस्वास्त सभा में नहीं बलाए गया है तो United States ने इसको नाराजगी जताई है कि इनको क्यों नहीं बलाए गया है तो United States has condemned Taiwan's exclusion from world health assembly और इन्होंने यहां के United States के जो secretary of state है Michael R. Pump इनने WHO Director General Tendros Andronom Ghebreyesus इनको accuse किया है कि इनने deliberately Taiwan को इस assembly में invite नहीं किया है और यह सब इन्होंने People's Republic of China के pressure की वज़े से ऐसा किया है तो यह United States निसमें नाराज़गी जताई है कि People's Republic of China की वज़े से WHO के director general ने तेवान को नहीं बलाया है तो यह तेवान से related information थी तेवान एक country है इसके बारे में कुछ और important information गयन करते है यह है map यहां यह इंडिया है यह चाइना है और इस जगह है यह तेवान तेवान officially इसका नाम है Republic of China ROC यह एक state है in East Asia लेकि चाइना के इसके उपर कोई control नहीं है लेकिन यह claim करता है कि One China principle जो है चाइना चाइना का उसके थो यह claim करता है इसको अपना part इसके जो नेबरिंग states है इसमें People's Republic of China PRC यह इसके नॉर्थ वेस्ट में जापान तो दे नॉर्थ एस्ट और फिलिपाइन तो दे सौथ तेवान यह एक बहुत देंसली पापुलेट स्टेट है और लार्जस्ट एकॉनमी है इसकी लेकिन यह United Nation का मेंबर अभी नहीं बना है तो यह आपको याद रहा है तेवान is a country but it's not the Member of United Nations Capitalist की यहाँ टापाई President यहाँ के साइं इंग वेन Currency है यहाँ की new तेवान डॉलर तो यह थी तेवान से related important information Next question World's first major football league resumed its season post COVID-19 lockdown in which among the following countries विश्व की पहली प्रवफ फुटबाल लेग season जो COVID-19 के lockdown के बाद फिर से शुरू किया गया है तो यह किस country में फिर से शुरू किया गया है यह Germany में शुरू किया गया है फुटबाल लेग season COVID-19 के lockdown के बाद यह Germany ने यह season शुरू किया है और यह इसके जो मैचिस वगरा है यह अभी हाल हमे 16 मई से शुरू हो चुके है तो यह Germany as a first country बनी है जिसने lockdown के बाद यह दुबारा से फुटबाल लेग season यह resume किया है तो next question name the Spanish footballer who recently announced retirement उस Spanish footballer का नाम बताएए जिसने हाल हमे स्यवाने तुरेती की घोश्रा की है तो यह एर्टिज एड़ोरीज है जिने अभी हाल हमें retirement की announcement की है तो यह है यहाँ इनकी picture next स्पैन से related कुछ important information भी देख लेते हैं यह है globe यहाँ यह इंडिया है इस यह यह स्पैन fourth largest country in Europe है President यहाँ के Pedro Sanchez Capital यहाँ के Madrid official language Spanish और इसके जो border में है Mediterranean Sea है इसके south east में यह थी important information regarding span next question former Australian tennis player and four times grand slam single champion passed away at 83 what is his name पूर अस्ट्रियाई tennis खिलाड़ी और चार बार grand slam singles champion जीतने वाले जिनकी अभी 83 में उनका निधन हो गया उनका नाम क्या था तो Ashley Cooper इनका नाम था इनका हाली में निधन हो गया यह है Ashley Cooper इनका भी हाली में निधन हो गया यह former ranked number one player रहे है one eight grand slam titles four grand slam singles and four slam doubles titles इनने अभी तक total जीते हैं अपनी life में he was born in September 15, 1936 in Melbourne, Australia तो Australia के अगर बात की जाए capital यहां की Canebra prime star यहां की Scott John Morrison currency यहां की Australian dollar next question who had recently launched restart program to revive MSME sector किसने हाली में MSME खेत्र को पुनर जीवित करने के लिए restart कारी करम शुरू किया है तो यह आंध्रापरदेश ने शुरू किया है अंध्रापरदेश के चेफ निस्टर Y.S. जगन महरेडी इन्होंने अभी हाल ही में 1110 करोड का restart program अभी इन्होंने लांच किया है जिसमें यह जितने भी micro smart और medium enterprises sector and state के उनको support करेंगे और उनको boost करेंगे तो यह program ने शुरू किया restart program और यह शुरू किया है अंध्रापरदेश government ने तो अंध्रापरदेश से related कुछ और important facts भी देख लेते हैं तो यह है हमारा इंडिया और इसके अंदर यह है अंध्रापरदेश यह आपको याद रखना है map के अंदर स्टेट रूट मिला था इसको 1st October 1953 Capital City Amravati चेफने यहां के Y.S. Jagan Moharedi Governor Biswa Bhushan Harichandan और अंध्रा को कभी कभी rice bowl of India भी कह जाता है अंध्रापरदेश सम्टाइम्स राइस बावल of India Next question Who has recently ties up tied up who recently ties up with Clemendalum Investment and Finance to launch buy now and pay later offer किसने हाली में Clemendalum निवेश और वित के साथ संभा स्ताबित किया है जो pay अभी भुकतान करें बाद में pay अभी और भुकतान करें बाद में यह प्रस्ताव लाँच किया है तो यह मारूती सुजुकी ने किया है pay now and pay by now and pay later यह आफर अभी निवेश ने Clemendalum Investment and Finance के साथ मिलकर यह सिकीम लाँच की है और इस सिकीम के तहर जो भी कस्टमर्स हैं वो अब अपने EMI के ऊपर 60 days का सर्चार्ज भी अवैले कर सकते है और इस आफर इस अफर इस अलेबल यह दोनों कंपनीज के बारे में कुछ इंपॉर्टर इंफार्मिशन भी देख लेते हैं About Clemendalum Investment and Finance Company Limited Headquarter इनका चिन नही तामिल नाडू में Managing Director है इनके Arun Alangappam And About Maruti Suzuki India Limited Headquarter इनका नियो डेली में और Managing Director है And CEO है इनके Kenichi Ayukawa तो यह थे आज के तमाम करणटे फिर्स और इस रिलेटर इंपॉर्जन फैट्स जो भी नाई वर्स हैं उसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चनल को सबस्क्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें शियर करें Okay, thanks, best of luck And as always, God bless you